नमस्कार आप देख रहे हैं इंडियन प्राइम न्यूस मैं हूँ आपके साथ अमितेश अग्मी होत्री देश में कोरोना वैक्सीन की कमी से वैक्सिनेशन प्रोग्राम रफ्तार नहीं पकड़ पा रहा है इस बीच एक रहात बरी खबर भी सामने आ रही है अगर सब कुस ठीक रहा तो जल्द ही भारत में दुनिया की सबसे सस्ती कोरोना वैक्सीन उपलब होने जा रही है हैदराबाद की कम्पनी बैलोजिकल ई इस वैक्सीन पर काम कर रही है इसका नाम कोरोने वैक्स रखा गया है अभी इस वैक्सीन के तीसरे चरण का ट्रायल चल रहा है इस ट्रायल के नतीजे आने के बाद कम्पनी इमर्जेंसी अप्रूवल के लिए अपलाई करेगी इस अंभावना इस बात की भी है कि इस वैक्सिन की दोनों डोजों की कीमत 400 रुपए से भी कम हो हालंकि आखरी फैसला यूज का इमर्जन्सी यूज का एफ्लूवल मिलने के बाद ही किया जाएगा भारत में केवल दो वैक्सिनों को ही इमर्जन्सी एफ्लूवल मिला है इनम इसके लावा दोसरी वैक्सिन भारत बायोटेक की को वैक्सिन है जिसे सरकार को 400 रुपए प्रतिक डोस के हिसाब से और नीजी अस्पतालों को 1200 रुपए प्रतिक डोस के हिसाब से दिया जा रहा है इसके लावा भारत में रूस की बनी स्पुत्निक भी को भी एक्रूबर म झाल झाल